We have a multiple method to enroll our on premises device to Microsoft Intune portal, जिसमें से ऑलरेडी बहुत सारे मेथड हम देख चुके हैं, चाहे वो कंपनी पोर्टल के थ्रू किसी डिवाइस को इनरोल करने की बात करें या M D M discovery U R L के ज़रिए किसी भी डिवाइस को इनरोल करें या ए डी ज्वाइन के थ्रू हम अपने ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस को इनरोल कर सकते हैं। बट अगर हम बात करें इंटरव्यू के बिहाफ पे और इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से, सो हर एक इंटरव्यूअर ये जानना चाहता है कि जिसको हम हायर करना चाहते हैं क्या उसे ऑटो पायलट का कॉन्सेप्ट पता है, क्या उसको ऑटो पायलट के प्रीरिक्विजिट्स पता है, या उस बंदे ने कभी ऑटो पायलट्स के थ्रू किसी भी डिवाइस को या अपने ऑन प्रीमाइसेस रिसोर्सेज को इनरोल करके देखा है। सो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का। आज हम आपको गाइड करने वाले हैं proper step by step prerequisite के साथ ऑटो पायलट का एक एक स्टेप देखेंगे कि कैसे हम अपने ऑन प्रीमाइसेस में प्रोफाइल के जरिए किसी भी डिवाइस को इनरोल करा सकते हैं अपने Microsoft Intune पोर्टल के ऊपर। So I am Manjeet Rawat, your online instructor, और Teach Me Cloud हमेशा कोशिश करता है आपको content, quality based content provide करें, जिससे आप अपने डे टू डे एक्टिविटी में हमारे वीडियोस को इन्वॉल्व करके ग्रोथ कर सकें और जो भी टिकट्स आपको मिलती हैं वो आसानी से रिजॉल्व कर सकें। I am going move our self to the portal, Intune portal पे चलते हैं डायरेक्टली और देखते हैं कि क्या क्या प्रोसीजर होता है जिसके थ्रू हम अपने ऑन प्रीमाइसेस विंडोज़ को या किसी भी डिवाइस को इनरोल करा पाते हैं with the help of auto pilot. So let's move our self to the dashboard. But before that, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं या फिर चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो do subscribe, because Teach Me Cloud हमेशा कोशिश करता है आपको क्वालिटी बेस्ड कंटेंट प्रोवाइड करने की, हंड्रेड परसेंट लाइव प्रैक्टिकल की, बिना किसी स्टेप को स्किप किए हुए। I am going to open our Intune portal. This is our Microsoft Intune portal और अभी अपने पास कोई भी डिवाइस हमने यहाँ पे इनरोल नहीं कर रखी है, राइट? और which is a fresh account आप बोल सकते हैं। This is our device panel Azure Active Directory में। अब हम यहाँ पे जाते हैं यूज़र्स पे। सबसे पहले यूज़र, क्योंकि मल्टीपल वीडियोस हमने क्रिएट कर रखी है। अगर आप प्लेलिस्ट देखेंगे तो ऑलरेडी उसमें हमने बता रखा है कैसे आप intune के लाइसेंस को एक्टिवेट करेंगे, कैसे उसको ग्रुप के ऊपर असाइन करेंगे, कैसे उसमें यूज़र ऐड करेंगे। तो अभी अपने पास यहाँ पे कुछ यूज़र्स हमने क्रिएट कर रखे हैं। We are able to find multiple users like as a G C P, telnet और क्लास, तीन अलग अलग यूज़र को हमने बना रखा है। Now so what we need to do, अगर आप ऑटो पायलट कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली अपने पास ग्रुप की रिक्वायरमेंट होगी, टेनेंट की रिक्वायरमेंट होगी, लाइसेंसेज आपके पास होने चाहिए। ये सारी प्री रिक्विजिट है किसी भी डिवाइस को, ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस को इनरोल करने के लिए या फिर ऑटो पायलट की सर्विस का इस्तेमाल करने के लिए। So what you need to do, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे जाते हैं अपने ग्रुप वाले आइकन पे। We just need to click on groups, all groups पे क्लिक करेंगे। Under the all group we just need to click on न्यू ग्रुप, न्यू ग्रुप में जाकर के आप कोई भी एक ग्रुप नेम असाइन कर सकते हैं, like I am going to proceed with autopilot G G R P, ठीक है। ये हमारा ग्रुप नेम है और यहाँ पे असाइंड में जा कर के ना मेंबर में आप डायनेमिक डिवाइस, वैसे ऑटो पायलट के मल्टीपल मेथड हैं, ये पहला मेथड हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। As it is we have a multiple way to use the autopilot service. तो अभी के लिए हम डायनेमिक डिवाइसेस के थ्रू मूव कर रहे हैं। We just need to click on the dynamic devices members, add query पे जाएंगे तो ऐड क्वेरी के केस में आप देख रहे हैं यहाँ पे एक अदर पैनल आपको ओपन हो दिखाई पड़ जाएगा which is rules and text. और इस केस में if you have idea about, if you know about the serial number of your device, so you just need to copy and paste. Otherwise अगर आप सेम प्रोफाइल इस्तेमाल करना चाहते हैं मल्टीपल डिवाइसेस के लिए, तो you just need to use device dot device physical ID. I'll, I'll, I'll send the detail of uh, this particular query in uh, uh, what we can say that in our comment box, so you can just easily check it. Description में भी इसकी लिस्ट हम प्रोवाइड कर देंगे ताकि आप आसानी से उसको यूज़ कर सकें। पहला स्टेप क्या करना है, open your portal and create a group. Under the group आप सिलेक्शन करेंगे डिवाइस का, डायनेमिक डिवाइस का, ओके करेंगे and we just need to save the setting, right. यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे and let's wait for few more minute. Our group is ready to use. Group हमने तैयार किया है with name of autopilot GRP. You just need to search the group that you created, autopilot. थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि you know that जब भी हम ग्रुप क्रिएट करते हैं थोड़ा सा टाइम इसमें लग सकता है। तो I am just going to search our group, page को रिफ्रेश करते हैं and try to search it again. Autopilot group is available. I am just going to open it. Security group हमने तैयार किया है, डायनेमिक डिवाइस सिलेक्शन किया है। लाइसेंसेस पे जाएंगे and we just need to add the licenses that we have. Add assignment पे जाएंगे। Yes, definitely we want to assign the license for the mobility, enterprise mobility plus security E5. ये लाइसेंस प्रोवाइड करने के बाद सेव कर देंगे। सेव करने के बाद बैक टू द पोर्टल और अब हम मूव करने वाले हैं अपने intune सर्विसेज पे। This is our Microsoft Intune portal dashboard. कोई भी डिवाइस यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। So what you need to do, you just need to create, just need to open our all devices, go to the Windows, कहीं पे भी जा सकते हैं आप, डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। विंडोज enrollment पे जाएंगे and in the Windows enrollment we are able to find Windows deployment, autopilot deployment program. ठीक है, सो ये आपको प्रोफाइल तैयार करना पड़ेगा and once our profile is ready to use we will proceed to upload the device, manage Windows Autopilot devices. So what you need to do, I'm just going to Click on deployment. Autopilot, although I have already created, let me remove it. Okay, no problem. Let me create a new profile, Windows. Select the name of uh, class Autopilot. ठीक है, यहाँ पे आप नाम दे देंगे, कोई सा भी नाम दे सकते हैं, it's depend upon you. Proceed, no need to do anything. यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस आपको देखने को मिल सकते हैं out of the box. We just need to proceed with user driven or self deployment. As we discussed, Autopilot के केस में मल्टीपल मेथड हो सकते हैं आपके ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस को इनरोल करने के लिए। तो अभी हम एक मेथड देख रहे हैं, बट अपकमिंग डेज में we will create another video और उसमें हम दूसरे मेथड के ज़रिए किस तरीके से हम अपने ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस को, जैसे यहाँ पे एडी ज्वाइन है और एडी हाइब्रिड ज्वाइन है, इन दोनों में से किसी एक मेथड का इस्तेमाल करेंगे। Now I am going to proceed with Azure AD joined, but in future will create a video for the hybrid AD join. I am just going to proceed, no need to do anything. यहाँ पे आप administrator as per your requirement, admin का लॉगिन कर हम चाहते हैं कि जब भी कोई यूज़र uh, अपनी स्क्रिप्ट डिज़ाइन करे या अपने प्रोफाइल को क्रिएट करे, should be login through the administrator for security reason. No need to do anything. Next पे क्लिक करेंगे and proceed for the next step. Next करेंगे, I don't want to add any group right now, we will add it later. Next पे क्लिक करेंगे and no need to do anything. This is the complete information about your uh, uh, autopilot profile. जो भी आप autopilot profile create करना चाहते हैं इसके अकॉर्डिंग आप मैनेज करेंगे। So I am just going to create it. Once our autopilot profile is ready to use, we will add our group that we created. So class autopilot के नाम से हमने तैयार किया था and we just need to click on assign devices. Unfortunately कोई सा भी कोई सी भी डिवाइस हमें यहाँ पे दिखाई नहीं पड़ रही है, so just need to open properties and assignment के केस में जाकर के एडिट पे जाएंगे and we just need to add our group. It's depend upon you, आप डायरेक्टली भी ऐड कर सकते हैं, it's not an issue. So ये ऑटो पायलट जीआरपी जो हमने क्रिएट किया था उस पर्टिकुलर ग्रुप को आप यहाँ पे असाइन कर देंगे। असाइन करने के बाद our responsibility to generate serial number of our on premises machine. जो ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस जिसको आप इनरोल करना चाहते हैं उसका सीरियल नंबर आपको जनरेट करना पड़ेगा। How we can do that? Devices पे जाएंगे एंड अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई भी डिवाइस ऑप्शन में नहीं है। इंपोर्ट का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है कि अगर आपके पास सीएसवी फाइल है ऑन प्रीमाइसेस डिवाइस की तो उस सीएसवी फाइल को अपलोड करके आप अपने डिवाइस को इजीली इनरोल करा सकते हैं, एडी जॉइंट डिवाइस को इजीली इनरोल करा सकते हैं।
Back to our on premises, यहाँ पे कुछ PowerShell की कमांड है। ये तीन कमांडें हमें एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी ऑन our computer जिसको आप इनरोल करना चाहते हैं। तो इसके लिए हमने एक विंडोज़ 10 की मशीन क्रिएट कर रखी है VMware workstation पे, और I am planning to enroll same computer, same virtual machine over Intune portal. System must be log in through the administrator as we discussed before. अभी हमने डिस्कस किया कि जो भी आप डिवाइस को इनरोल करना चाहते हैं must be log in through the local administrator. ठीक है, ये अपने पास PowerShell की कमांड है। We just need to execute the command install script get Windows Autopilot. तो आप इसको लॉगिन करेंगे, PowerShell ओपन करेंगे, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देंगे। We just need to open it, run as administrator and execute the command. आपको install script get something, we just need to hit enter. ये पहली कमांड है, you just need to press Y to continue, again press Y to continue. Basic C command है जो आपको एग्जीक्यूट करनी है। Everything is okay, Y and hit enter. Now once you install the script for the autopilot on this particular machine, हम यहाँ पे इसकी सीरियल आईडी निकाल सकते हैं। So what I am going to do, अगली कमांड एग्जीक्यूट करेंगे। This is another command that we need to execute to generate the serial ID. जो CSV file की हम बात कर रहे हैं इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद we just need to paste and hit enter, again Y and enter press करेंगे। Now follow the last step, final step, ये कमांड आप एग्जीक्यूट करेंगे, copy it and paste here. Location हमने दे रखा है C colon slash computer dot C S V, ये हमारे फाइल का नाम होगा। Press and hit enter. Paste करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे एंड वेट करते हैं थोड़ा सा। And once our C S V file is ready to use, we will upload the same C S V file over a Intune portal. जो डिवाइस का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है वहाँ पे हम इसको डायरेक्टली एनरोल करें, अपलोड करेंगे, जिससे हम अपने डिवाइसेस को एनरोल करा पाएँ।
Everything is okay, generated for the device with serial number this this this. VMware पे मशीन है तो आ, ये अपने पास डिवाइस की सीरियल नंबर आ गई। अब आप माई कंप्यूटर पे जाएंगे क्योंकि जो हमने लोकेशन दे रखा है वो सी ड्राइव का है। Open this PC, C drive and this is computer CSV. Copy it because हम बेस मशीन पे अपना पोर्टल ओपन कर रखा है, तो हम just going to paste here. Computer नाम से हमने इसको पेस्ट किया, back to the portal and in the portal जो डिवाइस का आइकन दिखाया आ, हमने देखा था विंडोज़ के अंदर जाकर के एनरोलमेंट के पे क्लिक करने के बाद it give us option of devices. We are unable to find any device, click import और जो भी सी एस वी फाइल आपने डाउनलोड किया है या जनरेट किया है, क्रिएट किया है, उसको आप आसानी से यहाँ पे क्या करेंगे, सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। Which one, this is the file and import it. It may be take time, थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसमें, बट हम थोड़ा इंतजार कर लेंगे। It will take time between zero to fifteen minute. Video को पॉज करते हैं, थोड़ा सा इंतजार करते हैं। ओके, तीन से चार मिनट का वेट करने के बाद आप देखें यहाँ पे डिवाइस इंपोर्टेड सक्सेसफुली। हम इसको क्लोज करते हैं, पेज को रिफ्रेश करते हैं and we are able to find our virtual machine जो हमने अभी सी एस वी फाइल अपलोड किया था वो सक्सेसफुली यहाँ पे अवेलेबल हो गया है। बट आ, जो प्रोफाइल स्टेटस है नॉन असाइंड है, थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे। और if you want to verify the device information तो आप अपने एज्योर एडी के पोर्टल पे जाएंगे। We just need to click on the devices and you will find your device जो अभी रिसेंटली हमने अपनी डिवाइस को अटैच किया है। This is the device we successfully attach here. What you need to do, open करेंगे, क्लिक करेंगे इसको and we just need to enable it. हम इसको इनेबल करेंगे ताकि अपनी डिवाइस को एज्योर intune पोर्टल पे, Microsoft Intune पोर्टल पे इसको हाईलाइट कर सकें। Everything is okay guys. ये स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे to enroll our device with the help of autopilot service. Assigning आपने इनेबल किया, यहाँ पे असाइनिंग प्रोफाइल का ऑप्शन आ गया। And now back to the on premises machine, और आप इस ऑन प्रोमाइसिस मशीन को रीइंस्टार्ट करोगे, री, रीसेट करेंगे बेसिकली। तो you just need to type reset, then click here and we just need to click on get start. See one of important point, अगर आपको लगता है कि ये डिवाइस हम बहुत पहले से यूज़ कर रहे हैं, means the operating system that you install, और इसको पिछले एक साल से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो डेफिनेटली बहुत सारा डेटा, बहुत सारी फाइल्स आपने इस पर क्रिएट करके रखी हैं। अगर आप अपने फाइल्स और फोल्डर को रखना चाहते हैं तो you can just proceed with keep my file, या फिर आप अलग से इसका बैकअप ले सकते हैं।
हमने टेस्टिंग पर्पज के लिए वर्चुअल मशीन क्रिएट किया है, तो I don't want to keep anything, remove everything पे क्लिक करेंगे and you should wait for few more minute. Everything is okay, cloud download and local restart. So हम लोकल रीइंस्टॉल करेंगे, click and click next, no need to do anything क्योंकि ये फ्रेश मशीन है, इसमें हमने कोई भी एक्टिविटी नहीं परफॉर्म की। रीसेट करेंगे और इंतजार करेंगे ये हंड्रेड परसेंट होने का। सो ये फाइनल स्टेप है। जैसे ही हमारा ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाता है, मशीन को हम आगे प्रोसीड करेंगे and will find the same machine over our Intune portal. So this is the Intune panel, go to the devices and still we are unable to find any virtual machine. But अगर आपके इंस्टेंस, नॉट वर्चुअल मशीन, कोई भी डिवाइस का enrollment हमने नहीं कर रखा है, बट अगर आप आ, इस डिवाइस को कंप्लीट होने तक वेट करते हैं तो definitely will find the same computer over a portal. So guys, this is all about the autopilot service. थोड़ा सा इंतजार करते हैं and then proceed to next step. System restart करने के बाद it will take up to ten to fifteen minutes. So guys, आपको पेशेंस के साथ इसको स्टेप को फॉलो करना है एंड जैसे ही हमारा सिस्टम रेडी होता है you will find the same computer over our Intune portal, because हमने अपने प्रोफाइल के थ्रू सीरियल नंबर के जरिए अब इस डिवाइस को इनरोल किया है with the help of autopilot. Everyone, I hope you guys are able to understand about the entire step. Please try to use the same step to enro- enroll your own device. ठीक है, so uh, let's connect in next session and discuss more about the Intune services. Take care guys, bye bye.